टीवी एक्ट्रिस अपने लुक्स से अपने फैन बनाती है और ये फैन्स जिंदगी भर उनके लुक्स के दिवाने रहते हैं लेकिन क्या हो अगर हम आपको बताए कि आज की टॉप एट टीवी एक्ट्रिस ने अपना लुक एकदम से बदल लिया है वो वैसे बिल्कुल भी नहीं दिखती जैसे अपने करियर की शुरुवात में दिखती थी आईए आपको दिखाते हैं कि कैसे इन आट टीवी एक्ट्रिस का लुक वक्त और हालातों ने एकदम से बदल दिया है सुर्भी चंदना सुर्भी चंदना ने नागीन फाइफ से खूब सुर्ख्या बटोरी है अवएक स्टाइल आइकॉन है लेकिन आज की स्टाइल आइकॉन सुर्भी की शुरुवात बड़े ही नौन ग्लेमरिस अंदाज में हुई थी टीवी शो तारक महता का उल्टा चश्मा से पहले सुर्भी टीवी शो में छोटे-छोटे कैम्यो रोल किया करती थी उस वक्त उनका लुक भी आज से एकदम अलग लगता था लेकिन अब उनकी नई तस्वीरे गवाही देती है कि उन्होंने ना सिर्फ अपनी आक्टिंग पर बलकी परसनालेटी पर भी खूब काम किया है संजीदा शेख क्या होगा निम्मो का साल 2006 में संजीदा शेख ने इसी शो से अपने टीवी करियर की शुरुवात की थी इस दोरान वो एकदम सीधी साथी और घरेलू लड़की सी नजराती थी लेकिन इसके बाद संजीदा कलूब बतला और वो कुछ फिल्मों में भी नजराई और आज आलम यह है कि संजीदा टीवी की दुनिया की सबसे हसीन और बोल्ड अक्ट्रोसिस में से एक गिनी जाती है इसके एक बड़ी वज़ा है उनका चौकाने वाला ट्रांस्फोर्मेशन संजीदा शेक की तरहा ही मौनी रॉय ने भी 2006 में क्योंकि साज भी कभी बहू थी में कृष्णा तुलसी विरानी बन कर डेब्यू किया था लेकिन बदलते समय के साथ मौनी रॉय ने गजब का ट्रांस्फोर्मेशन दिखाया पहले उन्होंने नागिन में सब को अपने लुक से हैरान किया और बाद में जब वू मौडलिंग और फिल्मों की दुनिया में गई तो उनके लुक ने तो सब पर कहर ही धा दिया हीना खान साल 2008 में पहली बार टीवी पर नजर आई थी तब वो इंडियन आइजल में कंटेस्टन बन कर आई थी लेकिन फिर 2009 में उन्होंने टीवी पर अक्षरा बन कर सभी का दिल जीत लिया गिरुष्टा क्या कहलाता है कि जरिये हीना ने हर दिल में अपने लिए खास रगा बनाई लेकिन अब हीना बहुसे बेबी के अफ्तार में ट्रांस्फर्म कर चुकी है अपनी बॉड़ी और लुक को मेंटीन रखने के लिए हीना खूब पसीना बहाती है लेहाज नतीजा सब के सामने है अविका गौर ने टीवी पर बालिका वथू सीरियल के जरिये कदम रखा था उम्र कम थी और अविका का अंदाज भी बच्चो जैसा था लेकिन एक ब्रेक के बाद जब अविका गौर दिपिका ककड के साथ सासुराल सिमर का में नजर आई तो उन्हें देख कर हर कोई दंग था आप तो अविका और जाधा ट्रांसफर्म हो जुकी है खासकर जब अविका की नई तस्वीर इंस्टग्राम पर सामने आती है तो उनके ट्रांसफर्मेशन को देख सब हैरान रह जाते है क्रिस्टल डिसूजा ने अपने करियर की शुगात कही ना कही से की थी लेकिन एक हजारों में मेरी बहना है ने क्रिस्टल को पॉपुलरिटी दिलाई दस साल से भी जादा लंबे करियर में क्रिस्टल ने खुद को कितना ट्रांसफर्म किया है यह उनके तस्वीरों से साफ पता चलता है मंदीरा बेदी मंदीरा बेदी साल 1994 में घर घर की बेटी बन गई थी दूरदर्शन पर श्वांती सीरियल से उन्होंने टीवी शो की दुनिया में नई मिसाल कायम की समय के साथ मंदीरा फिल्मों में भी नजर आई और क्रिकिट के ग्राउंड पर कमेंटरी करती हुई भी लेकिन फिटनस के दिवानों के लिए मंदीरा अब एक रोल मॉडल बन गई है वो उनके दोस्ती ट्रेड मिल से जादा है ट्रांस्फोरमेशन ऐसा की आखो को यकीन ना हो और हाँ उम्र कोई चीज नहीं होती ये बाग भी मंदीरा ने साबिद की है टीवी के दुनिया में इन दिनों रुपाली गांगुली का सिक्का चल रहा है अनुपमा की पॉपलारिटी साथ व्यास्मान पर है लेकिन कभी सारा भाई वर्सिस सारा भाई में नजराने वाली रुपाली उस समय के साथ इतनी बदल जोएंगी किसी ने नहीं सोचा था